बगलामुखी कवच का पाठ माँ बगलामुखी की साधना आरंभ करने से पहले अवश्य करें। इसे पढ़ने से सारी बाधाएं समाप्त हो जाती हैं। तंत्र शास्त्र के अनुसार मान्यता है कि बगलामुखी कवच का नियमित पाठ करने से शत्रुओं का नाश हो जाता है। जो श्रद्धा से बगलामुखी माता की उपासना करता है उसे इहलोक में सभी भोग तथा परलोक में मोक्ष की प्राप्ति होती है। यह कवच सर्वसिद्धिदायक है। जो व्यक्ति महानिशा में बगलामुखी कवच को पढ़ता है उसके असाध्य कार्य भी सात दिनों के भीतर सिद्ध हो जाते हैं। पढ़ें बगलामुखी कवच ध्यान सौवर्णासनसंस्थितां त्रिनयनां पीताशुकोल्लासिनीम् हेमाभांगरुचिं शशांकमुकुटां सच्चम्पकस्रग्युताम् हस्तैर्मुदगर पाशवज्धरसनाः संबिश्रतीं भूषणैः व्याप्तागीं बगलामुखीं त्रिजगतां संस्तम्भिनीं चिन्तयेत्। विनियोगः ॐ अस्य श्रीबगलामुखी ब्रह्मास्त्रमन्त्रकवचस्य भैरव ऋषिः, विराट छन्दः श्रीबगलामुखी देवता, क्लीं बीजं, ऐं शक्तिः, श्रीं कीलकं, मम परस्य च मनोभिलाषितेष्टकार्यसिद्धये विनियोगः। आर्षिन्यास शिरसि भैरव ऋषये नमः, मुख्य विराट छन्दसे नमः, हृदि बगलामुखी देवतायै नमः, गुह्ये क्लीं बीजाय नमः, पादयो ऐं शक्तये नमः, सर्वांगे श्रीं कीलकाय नमः, हृदयादिन्यास एयुएं ह्रां हृदयाय नमः, एयुएं ह्रीं शिरसे स्वाहा, एयुएं ह्रूं शिखाय वषट्, एयुएं ह्रैं कवचाय हं, एयुएं ह्रौं नेत्रत्रयाय वौषट्, एयुएं ह्रः अस्त्राय फट्। मंत्रोद्धारः एयुएं ह्रीं ऐं श्रीं क्लीं श्रीबगलानने मम रिपून् नाशय नाशय मामैश्चर्याणि देहि देहि शीघ्रं मनोवाञ्छितं कार्यं साधय साधय ह्रीं स्वाहा। कवच शिरो में पातु एयुएं ह्रीं ऐं श्रीं क्लीं पातु ललाटकं। सम्बोधनपदं पातु नेत्रे श्रीबगलाण्णे श्रुतौ मम रिपुं पातु नासिकां नाशयद्वयं पातु गण्डो सदा मामैश्वर्याण्यन्तं तु मस्तकं देहि द्वन्द्वं सदा जिह्वां पातु शीघ्रं वचो मम कण्ठदेशं मणः पातु वाञ्छितं बाहुमूलकं कार्यसाधय द्वन्द्वं तु करौ पातु सदा मम मायायुक्ता यथा स्वाहा हृदयं पातु सर्वदा। अष्टाधिकचत्वारिंशदण्डाढया बगलामुखी रक्षां करोतु सर्वत्र गृहेरण्ये सदा मम ब्रह्मास्त्राख्यो मनुः पातु सर्वाङ्गे सर्वसन्धिषु। मन्त्रराजः सदा रक्षां करोतु मम सर्वदा। एयुएं ह्रीं पातु नाभिदेशं कटिं मे बगलावतु। मुखिवर्णद्वयं पातु लिगं मे मुष्कयुग्मकं जानुनि सर्वदुष्टानां पातु मे वर्णपञ्चकं वाचं मुखं तथा पादं षड्वर्णाः परमेश्वरी जङ्घायुग्मे सदा पातु बगला रिपुमोहिनी। स्तम्भयेति पदं पृष्ठे पातु वर्णत्रय मम जिह्वा वर्णद्वयं पातु गुल्फो मे कीलयेति च। पादोर्ध्वं सर्वदा पातु बुद्धिं पादतले मम करण्यास विनाशय पदं पातु पादाङ्गुल्योन्खानि मे। ह्रीं बीज सर्वदा पातु बुद्धिन्द्रियवचांसि मे सर्वागं प्रणवः पातु स्वाहा रोमाणि मेवतु।
ब्राह्मी पूर्वदले पातु चाग्नेय्यां विष्णुवल्लभा। माहेशी दक्षिणे पातु चामुण्डा राक्षसेऽवतु। कौमारी पश्चिमे पातु वायव्ये चापराजिता। वाराही च उत्तरे पातु नारसिंही शिवेऽवतु। ऊर्ध्वं पातु महालक्ष्मीः पाताले शारदावतु। इत्यष्टौ शक्तयः पान्तु सायुधाश्च सवाहनाः। राजद्वारे महादुर्गे पातु मां गणनायकः। श्मशाने जलमध्ये च भैरवश्च सदावतु। द्विभुजा रक्तवसनाः सर्वाभरणभूषिताः योगिन्यः सर्वदा पान्तु महारण्ये सदा मम। इति ते कथितं देवी कवच परमाद्भुतं। फलश्रुति यद्यपि बगलामुखी कवच के साथ इसकी फलश्रुति का पाठ अनिवार्य नहीं है, फिर भी इसे पढ़ने का विशेष महत्व है। श्री विश्व विजयम नाम कीर्ति श्री विजय प्रदाम। अपुत्रो लभते पुत्रं धीरं शूरं शतायुषं। निर्धनो धनमाप्नोति कवचास्यास्य पाठतः। जपित्वा मन्त्रराजं तु ध्यात्वा श्रीबगलामुखीं पठेदिदं हि कवचं निशाया नियमात् तु यः। यद् यत् कामयते कामं साध्यासाध्ये महीतले तत् तत् कामं वाप्नोति सप्तरात्रेण शङ्करि। गुरुं ध्यात्वा सुरां पीत्वा रात्रौ शक्तिसमन्वितः। कवचं य पठेद् देवी तस्यासाध्यं न किञ्चन। यं ध्यात्वा प्रजपेन्मन्त्रं सहस्रं कवचं पठेत्। त्रिरात्रेण वशं याति मृत्योः तन्नात्र संशयः। लिखित्वा प्रतिमां शत्रोः सतालेन हरिद्रया लिखित्वा हृदि तन्नाम तं ध्यात्वा प्रजपेन्मणुम्। एकविंशतिदिनं यावत् प्रत्यहं च सहस्रकं जपत्वा पठेत् तु कवचं चतुर्विंशतिवारकं। संस्तम्भं जायते शत्रोर्नात्र कार्या विचारणा। विवादे विजयं तस्य संग्रामे जयमाप्नुयात्। श्मशाने च भयं नास्ति कवचस्य प्रभावतः। नवनीतं चाभिमन्त्र्य स्त्रीणां दद्यान्महेश्वरि। वन्ध्यायां जायते पुत्रो विद्याबलसमन्वितः। श्मशानाङ्गारमादाय भौमे रात्रौ क्षणावत्। पादोदकेन स्पृष्ट्वा च लिखेत् लोहशलाकया। भूमौ शत्रोः स्वरूपं च हृदि नाम समालिखेत्। हस्तं तद्धृदये दत्त्वा कवचं तिथिवारकं ध्यात्वा जपेन्मन्त्रराजं नवरात्रं प्रयत्नतः। म्रियते ज्वरदाहेन दशमे हणि न संशयः। भूर्जपत्रेष्विदं स्तोत्रमष्टगन्धेन संलिखेत्। धारयेत् दक्षिणे बाहौ नारी वामभुजे तथा संग्रामे जयमप्नोति नारी पुत्रवती भवेत्। सम्पूज्य कवचं नित्यं पूजायाः फलमालभेत्। ब्रह्मास्त्रादीनि शस्त्राणि नैव कृन्तन्ति तं जनं। बृहस्पतिसमो वापि विभवे धनदोपमः। कामतुल्यश्च नारीणां शत्रूणां च यमोपमः। कवितालहरी तस्य भवेद् गङ्गाप्रवाहवत्। गद्यपद्यमयी वाणी भवेद् देवी प्रसादतः। एकादशशतं यावत् पुरश्चरणमुच्यते। पुरश्चर्याविहीनं तु न छेदं फलदायकं। न देयं परशिष्येभ्यो दुष्टेभ्यश्च विशेषतः। देयं शिष्याय भक्ताय पञ्चत्वं चान्यथाप्नुयात्। इदं कवचमध्यात्वा भजेत् यो बगलामुखीं। शतकोटिं जपित्वा तु तस्य सिद्धिर्न जायते। दाराढ्यो मनुजोऽस्य लक्षजपतः प्राप्नोतिं सिद्धिं परां। विद्यां श्रीविजयं तथा सुनियतं धीरं च वीरं वरं। ब्रह्मास्त्राख्यमणुं विलिख्य नितरां भूर्ज्येष्ठगन्धेन वै।